हाँ बताया जाए नीतीश जी को के पोस्ट।
सत्तारूढ़ पार्टी के द्वारा पोस्टर वार से विपक्षी से सवाल पूछना, हिसाब पूछना, इससे बढ़कर बेशर्मी दुनिया में कुछ नहीं हो सकता। वो पंद्रह वर्षों से हुकूमत में हैं तो वो ना देश प्रदेश को, जनता को बताएंगे कि हमने क्या किया या कहाँ दुर्दशा क्या की। अब पंद्रह साल पहले कोई हुकूमत थी, उनसे वो सवाल पूछ रहे हैं, इससे बढ़कर कोई बेशर्मी नहीं हो सकती। इस पर ज़्यादा प्रतिक्रिया देने की ज़रूरत नहीं है। मैं इतना ही कहता हूँ कि ये कहा सुनी से नहीं बच सकते। और तीन चार गो गरिहंडा को रखे हुए हैं गाली दिलवाने के लिए, लेकिन सब लोग जानते हैं जो वो बेचारे का क्या कसूर है, वो तो गाली देने के लिए बहाले किया गया है। लेकिन श्री नीतीश कुमार क्या प्राणी हैं कि चाहते हैं लोग को जो गाली गलौज करवा करके या ये पोस्टर वार लिखा पढ़ी करके इसके हम असलियत को दबा दें। बिहार है बिहार, जान जाइए ये है बिहार, इनको बिहार के लोग देंगे सुधार।
एक और सवाल है कि मानव श्रृंखला बनाने के लिए पूरा सिस्टम
मानव श्रृंखला पाखंड है, धोखा है, ढकोसला है। जनता को बरगलाने के लिए टाइम पास कर रहे हैं। सरकार का काम है मानव श्रृंखला करने का, लड़कों को पढ़ाई हर्जा करके मास्टर को उसमें लगाने का, अधिकारी कर्मचारी को जनता का काम करना चाहिए तो उनको मानव श्रृंखला किसको दिखाना चाहते हो? मानव श्रृंखला विपक्ष का काम है, जुलूस प्रदर्शन करना, सवाल उठाना, हल्ला उठाना, ये क्या दिखा रहे हैं लोग, किसको दिखा रहे हैं मानव श्रृंखला? आ, क्या इनका उद्देश्य है?
कहीं अगर कहीं अगर फ्लॉप किया तो?
ये सरकार सरकारी का फ्लॉप है, इनका कौन चीज़ है, फ्लॉप है। रे उस समय में चूक हुई, इधर से लोग खड़े हो गए जा करके, तब एगो मानव श्रृंखला दिखा दिए। मानव श्रृंखला बनाते हैं सरकारी अधिकारी कर्मचारी को काम से छुड़ा करके सरकारी खर्चा पर ये दुरुपयोग है और विफलता अपना अपनी कमजोरी छिपाने के लिए, नालायकी छिपाने के लिए ये मानव श्रृंखला है और इसका कोई मतलब नहीं।
हाँ बताइए, पटना में नीतीश जी का पोस्टर वार चल रहा है राजद पर।
<laughs> पोस्टर वार है वही जब सभी में विफल हैं, अपराध पर नियंत्रण नहीं है, अपराध का बोलबाला हो गया, अपराधियों का मनोबल बढ़ा हुआ है। शायद नीतीश कुमार जी अखबार और मीडिया नहीं देखते ये क्या हालत है बिहार की। आप पोस्टर वार चला रहे हैं, इससे नहीं बच सकते। विधि व्यवस्था चौपट हो गई, पढ़ाई लिखाई चौपट हो गई, बिहार का भविष्य चौपट है। ये आर्थिक मंदी अलग है, बेरोजगारी अलग है, किसान का बुरा हाल है। केवल ही घोषणा से देश प्रदेश नहीं चला करता और लोग खुशहाली नहीं देख सकते, इसलिए ये पोस्टर वार चला रहे हैं जो किसी हिसाब से हमको सुरक्षा मिले, बचावा मिले। बाकी अब जनता जान गई है, जैसे झारखंड प्रदेश में विदाई हो गई, महाराष्ट्र में विदाई हो गई, उसी तरह से यहाँ भी एनडीए की विदाई हो जाएगी। अन्य अपराध बढ़ रहा है, वैशा बिहार भर का वैसे तो बुरा हाल है, लेकिन वैशाली और मुजफ्फरपुर का सबसे बुरा हाल है। अब तो मुजफ वैशाली में दो तीन हत्याएं हो ही रही है कई दिनों से। नया साल की शुरुआत हुई है हत्याओं से। जेल के अंदर गोली कैसे चली गई, कैसे अपराधी हैं जेल में कि कौन है चले गए, क्या पहरा है, क्या छानबीन है, जेल में गोली चल गई और हत्याएं हुई। ये असहनीय अपराध है और सरकार की घोर विफलता है। परिवार की संस्कृति जानी जाती है उसके पायखाने से, सरकार की संस्कृति जानी जाती है उसके जेल खाने से, और किसी समाज की संस्कृति जानी जाती है उसके मैखाने से। तो अब श्री नीतीश कुमार समझ लें कि, कि किस हालत में बिहार को ले गए हैं। दावा करते शराबबंदी हो गई, शराब पहले से ज़्यादा हर जगह फैल गया बिहार में, और कारोबार अवैध कारोबारी मालोमाल हो गए, पुलिस वाले मालोमाल हो गए, बालू बंदी से लोग तबाह हो गए, परेशान हो गए। दो हज़ार का बालू अब सात हज़ार में, आठ हज़ार में लोग खरीदने को मजबूर हैं। और दावा करते कि हम बहुत सफल में जा रहे हैं, बड़ा अच्छा काम, अब बिहार का विकास कर रहे हैं। पढ़ाई चौपट हो गई, कहीं पढ़ाई हो नहीं रही है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।